Good morning to all of you and welcome back to my online classes. I am doctor Ashok Yadav और हम बात कर रहे हैं genetics के विषय में। प्रीवियस वीडियो सेगमेंट्स में हम लोगों ने प्रिंसिपल्स ऑफ inheritance के अंतर्गत बहुत सारे जेनेटिकल टर्मिनोलॉजी को जानने की कोशिश की थी। आज आइए वीडियो सेगमेंट्स की इस कड़ी में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट जेनेटिकल टर्मिनोलॉजी के विषय में जानेंगे, जिसमें हम लोग ये देखेंगे Test-cross किसे कहते हैं, back-cross किसे कहते हैं, Reciprocal क्रॉसेस क्या होता है और Double क्रॉसेस क्या होते हैं, इन सब के विषय में हम लोग बात करेंगे। तो आइए समय ज़ाया न करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या है कुछ खास इसमें। तो सबसे पहले हम जान ले, जान लेते हैं Test-cross है क्या। तो Test-cross क्या होता है बच्चों? Test cross is a type of the technique in which to find out the genotype of the dominant phenotype. अर्थात किसी डोमिनेंट फिनोटाइप का जीनोटाइप पता करने के लिए जिस क्रॉस का प्रयोग हम करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। हुआ ये कि मेंडल ने सबसे पहले एक pure line varieties of tall plant का एक pure line varieties of dwarf plant के साथ क्या कराया था, क्रॉस कराया था, जिसमें उन्होंने देखा कि फर्स्ट फिलियल जनरेशन में जितने भी पौधे हुए सब टॉल वेराइटीज़ के हुए, लंबे वेराइटी के हुए। तो उन्होंने ये सोचा कि ये जो लंबा वैरायटी है, जो ये टॉल प्लांट है, इसमें जो कैरेक्टर्स होता है, उसका जो जीनोटाइप होता है, अगर हम लंबे के लिए देखेंगे, टॉल प्लांट के लिए देखेंगे, तो टॉल प्लांट में दो कंडीशन होता है। तो उसके जीनोटाइप को देखेंगे तो एक होता है कैपिटल टी टी और दूसरा होता है कैपिटल टी स्मॉल टी। इसको हम कहते हैं होमोजाइगस टॉल, इसको हम कहते हैं हेटेरोजाइगस टॉल। तो प्योर लाइन वेराइटी ये है, इम्प्योर लाइन वेराइटी ये है। तो मेंडल को ये कंफर्म नहीं हो पाया कि जो एफ वन जनरेशन में आने वाले पौधे हैं उनका जो टॉलनेस है, जो एक डोमिनेंट कैरेक्टर मिल रहा है टॉल प्लांट के रूप में, वो कैपिटल टी टी है कि कैपिटल टी स्मॉल टी, इस जीनोटाइप को वो समझ नहीं पा रहे थे, जिसके लिए उन्होंने एक नए टेस्ट का खोज किया जिसका नाम है Test-cross. तो आइए डेफिनेशन को जानते हैं। When F one hybrid, when F one hybrid that is the when F one progeny is crossed with its homozygous recessive plant या homozygous recessive parent, then it is called as the test cross. जब एफ वन प्रोजेनी का अर्थात जो ऑफस्प्रिंग्स आए हुए हैं एफ वन जनरेशन में, उनका क्रॉस जब हम उसी होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं तो इस प्रकार के क्रॉस को या इस प्रकार के, अ, टेस्ट को हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। इस फिगर के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं कि मेंडल ने सबसे पहले पेरेंटल जनरेशन के रूप में प्योर टाल पी प्लांट का क्रॉस pure dwarf pea plant से कराया, जिसमें अगर इसके हम जीनोटाइप को देखें तो ये कैपिटल टी टी है, ये कैप स्मॉल टी टी है। इसको हम क्या कहते हैं, होमोलॉगस, अ, होमोजाइगस टाल प्लांट, और इसको कहते हैं हम होमोजाइ-, होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट। अगर इनके गैमेट फॉर्मेशन को देखें तो कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, इनके बीच में जब हम सेल्फिंग कराएँगे, क्रॉसिंग कराते हैं, तो हम ये देखते हैं कि फर्स्ट जनरेशन में जितने भी पौधे हुए हैं वो क्या है, capital T small T, where capital T is dominant over small T. तो ये जो, फिनोटाइप दिखेगा, ये कैसा फिनोटाइप दिखेगा? ये फिनोटाइप दिखेगा टाल प्लांट। जब हम किसी गार्डन में जाते हैं और गार्डन में हम जब लंबाई वाला प्लांट देखेंगे कि सभी प्लांट लंबे लंबे हैं, तो हम ये नहीं समझ पाते हैं कि इसका जीनोटाइप क्या है। फिनोटिपिकली तो हम ये जान जाते हैं क्योंकि लंबाई के आधार पर, एक्सटर्नल फैक्टर के आधार पर हम ये जानते जान जाते हैं कि सभी पौधे लंबे हैं, तो चूँकि उनका फिनोटाइप क्या है, लंबा, तो लंबे में एक जीनोटाइप छिपा हुआ है जिसको हम नहीं समझ पाते, क्योंकि जीनोटाइप तो हम जीन के द्वारा ही समझ पाएंगे, क्योंकि डेफिनेशन हमने बताया था कि phenotype refers to the external factor while genotype refers to the genetic constituents. जब तक हम उनके जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स को नहीं पढ़ेंगे तब तक हम ये नहीं समझ पाते हैं कि जीनोटाइप होमोजाइगस है, होमोजाइगस डोमिनेंट है या हेटेरोजाइगस डोमिनेंट है। तो इस चीज़ को मेंडल नहीं समझ पा रहे थे, इसी को समझने के लिए उन्होंने Test-cross का खोज किया था। क्योंकि पहले बायोटेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं थी कि हम जीन का एनालिसिस कर पाएंगे, जीन को समझ पाते। तो मेंडल ने क्या किया, उस समय इतनी टेक्नोलॉजी डेवलप न होने के कारण उनको क्या करना कराना पड़ा, उनको एक मैनुअली ढंग से क्रॉस कराना पड़ा, जिसके माध्यम से वो समझ पाए कि ये टाल प्लांट होमोजाइगस टाल है कि हेटेरोजाइगस टाल है। तो इस फिगर के माध्यम से आप यही समझिए, जब मेंडल ने ये देखा कि फर्स्ट जनरेशन में आए वाले पौधे प्लांट जो, जो प्लांट है वो टाल हैं, लेकिन वो कंफर्म नहीं हो पा रहे थे कि टाल कौन है, होमोजाइगस टाल है कि हेटेरोजाइगस टाल है। तो इसके लिए उन्होंने क्या कराया, एक रेसेसिव पेरेंट से उन्होंने क्रॉस करा दिया। जो एफ वन जनरेशन में आए हुए प्रोजनी है, इनका क्रॉस किससे करा दिया गया, रेसेसिव से। ठीक, तो याद रख लीजिए, when F one hybrid is crossed with recessive parents only, then such types of the cross is known as the Test-cross. अब बात ये आता है कि उन्होंने रेसेसिव प्लांट से ही क्यों क्रॉस कराया। रेसेसिव वैरायटी से इसलिए उन्होंने कराया कि जब कोई पौधा छोटा होता है तो ये कंफर्म हो जाता है कि छोटे में जो जीनोटाइप होगा वो क्या होगा, स्मॉल टी स्मॉल टी होगा। क्योंकि अगर बड़ा प्लांट होता है तो प्लांट, बड़े प्लांट में दो प्रकार का जीनोटाइप जो कंट्रोवर्सी होता है वो क्या होता है, कैपिटल टी टी भी हो सकता है या कैपिटल टी स्मॉल टी होता है। हमको ये कंफर्म करना है कि ये होमोजाइगस है कि हेटेरोजाइगस है। तो होमोजाइगस टाल या हेटेरोजाइगस टाल को समझने के लिए हमको किससे क्रॉस कराना पड़ता है, हमको एक रेसेसिव कैरेक्टर से क्रॉस कराना पड़ता है। और इसी को जब हम रेसेसिव कैरेक्टर से क्रॉस कराते हैं या रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराते हैं तो इस प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। ठीक, तो एक चीज़ और इसमें बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि Test-cross का जो रेशियो आता है वो कितना आता है, वन इंस टू वन का रेशियो आता है। अर्थात जो टाल प्लांट है as well as the dwarf plant, इनका रेशियो जो होता है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आता है, अर्थात वन इंस टू वन का रेशियो आता है। जब इनका रेशियो वन इंस टू वन का आ जाएगा तो हम ये कंफर्म हो जाते हैं कि जो इनका जीनोटाइप है it is the heterozygous dominant, है ना। तो कैसे पता चल जाता है, जब रेशियो वन इंस टू वन आ जाता है तो इस क्रॉस को हम Test-cross कहते हैं। और Test-cross से हमको ये पता चल जाता है कि जो जीनोटाइप है वो क्या है, वो हेटेरोजाइगस टॉल कंडीशन को शो कर रहा है। ठीक, तो आइए एक और डेफिनेशन को हम समझते हैं। <clears throat> When an unknown genotype dominant is crossed with its homozygous recessive of same characters is known as the test cross. एकदम कंफर्म रूप से कहा गया है कि हमको जो जीनोटाइप डोमिनेंट कैरेक्टर्स है, जैसे मैंने ये कहा कि यह टाल प्लांट है, ये यहाँ एक पौधा लंबा है। अब इस लंबे वाले पौधे का जीनोटाइप फिनोटाइप तो कंफर्म है कि ये लंबा है, बाहर से देखने से ये लग रहा है कि ये पौधा लंबा है, लेकिन इसके अंदर जो जीनोटाइप है वो दो प्रकार का हो सकता है। एक ये हो सकता है होमोजाइगस होमोजाइगस डोमिनेंट जीनोटाइप और दूसरा ये हो सकता है हेटेरोजाइगस डोमिनेंट। तो इस चीज़ को कंफर्म नहीं कर पा रहे थे, यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। इसी जीनोटाइप को मेंडल नहीं समझ पा रहे थे कि ये जो इसका टाल प्लांट है, जो इसकी फिनोटाइप दिख रही लंबी सी, अब इसमें जो छिपा हुआ जीनोटाइप है वो क्या हो सकता है। तो वही यहाँ कहा गया है कि when an unknown genotype, ये क्या है, अननोन जीनोटाइप है, ये है कि ये है, ये अननोन है, अभी तक क्लियर नहीं है। तो इसमें कहा गया है कि when an unknown genotype dominant is crossed with homozygous recessive, और इसको पता करने के लिए मेंडल साहब ने एक रेसेसिव ड्वार्फ प्लांट से क्या करा दिया, क्रॉस करा दिया। तो इसी प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। ठीक, तो एक बार कंफर्म हो लीजिए, एक बार फिर से जान लीजिए कि फिनोटाइप किसी प्लांट का ये लंबा दिख रहा है, लेकिन इस लंबे का तो एक्सटर्नल मार्फोलॉजी देखकर, इसका आकार देखकर तो हम ये कह सकते हैं कि ये टाल प्लांट है, लेकिन इस टाल प्लांट के दो कैटेगरी हो सकते हैं, एक कैपिटल टी टी हो सकता है, एक कैपिटल टी स्मॉल टी। ये भी टाल प्लांट को शो करेगा, ये भी टाल प्लांट के कैरेक्टर को शो करेगा। इसको हम homozygous pure line varieties of tall plant कहते हैं, इसको impure varieties of tall plant कहते हैं। तो इस चीज़ को मेंडल नहीं समझ पा रहे थे, जिसके लिए इन्होंने इसको समझने के लिए इस ड्वार्फ प्लांट का इन दोनों से अलग-अलग क्रॉस कराया। ठीक, तो देखिए इनको हम जानते हैं, केस वन में पहले समझते हैं। केस वन में मेंडल ने ये देखा कि सबसे पहले पेरेंटल जनरेशन में उन्होंने टॉल प्लांट का, अर्थात pure line varieties of tall plant का क्रॉस किससे कराया, pure line varieties of dwarf plant से। तो इन्होंने देखा कि पहले जनरेशन में उनको एक्सपेक्टेशन से बहुत अच्छा रिजल्ट आया, जितना उनका एक्सपेक्टेशन था उनके एक्सपेक्टेशन से कहीं इतर रिजल्ट आ गया, बहुत अच्छा, अर्थात मैसिव वेराइटीज़ में, मैसिव अमाउंट में उनको टॉल प्लांट मिले। और इस टॉल प्लांट का वो कारण नहीं समझ पाए कि ये होमोजाइगस टॉल प्लांट है या फिर हेटेरोजाइगस टॉल प्लांट है। तो इसी को समझने के लिए जब उन्होंने देखा कि एफ वन जनरेशन में सभी टॉल प्लांट हैं, तो इस टॉल प्लांट को कन्फर्मेशन के लिए उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले ये जो एफ वन हाइब्रिड आए, एफ वन हाइब्रिड का क्रॉस इन्होंने कैसे करा दिया, ड्वार्फ प्लांट से। जब ड्वार्फ प्लांट से इन्होंने क्रॉस करा दिया तो इसमें क्या हुआ, जो रिजल्ट आया वो बहुत ही ज़्यादा डिफर आया। क्योंकि यहाँ देखिए टॉल प्लांट का क्रॉस जब ड्वार्फ प्लांट से कराए थे तो यहाँ सभी पौधे क्या थे, सभी पौधे एफ वन जनरेशन के जितने पौधे थे सब लंबे थे।
और दूसरी बार जब उन्होंने इसी में से टाल प्लांट को लेकर और इस ड्वार्फ प्लांट से क्रॉस करा दिया तो रिजल्ट बिल्कुल उल्टा हो गया। रिजल्ट उन्होंने ये देखा कि इसमें 50% जो प्लांट हैं वो टाल हैं और 50% जो प्लांट हैं वो क्या हैं, ड्वार्फ हैं। तो जो रेशियो आया वो कितना आया, अर्थात दो प्लांट इसमें बड़े-बड़े और दो प्लांट छोटे-छोटे, जैसा कि आपको दिख रहा है। इसमें सीधे लिखा गया है, इसमें क्या लिखा गया है, इसमें लिखा गया half offsprings are tall and remaining half offsprings are dwarf. तो देखिए अगर इसका हम फिनोटाइप और जीनोटाइप की बात करें तो यहाँ देखिए इसका genotype capital T small T capital T small T, sorry ये देखिए कैपिटल टी स्मॉल टी और कैपिटल टी स्मॉल टी। यहाँ देखिए इसका genotype small T small T small T, अर्थात 50% पौधे लंबे हैं और 50% पौधे छोटे हैं। तो मेंडल ने ये सोचा कि यहाँ हमने टाल प्लांट का एक ड्वार्फ प्लांट से क्रॉस कराया तो इसमें सभी पौधे बड़े थे, और यहाँ हमने उसी टाल प्लांट के रूप में ये जो एफ वन जनरेशन में आए हुए टाल प्लांट है उनका जब ड्वार्फ प्लांट से क्रॉस करा दिया तो इसमें 50% पौधे छोटे और 50% बड़े हो गए। तो उन्होंने ये उनको ये कंफर्म हो गया कि ये जो प्लांट है जिसमें सभी लंबे वैरायटीज़ के प्लांट आ रहे हैं वो होमोजाइगस टाल है, और जिसमें 50% छोटे और 50% बड़े प्लांट हो रहे हैं उसमें क्या है, वो हेट्रोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं। ठीक, तो ये क्या है, ये हेट्रोजाइगस टाल है और ये क्या है, होमोजाइगस टाल। इसके कंफर्मेशन के लिए हमको क्या कराना पड़ता है, रेसेसिव पेरेंट से हमको क्रॉस कराना होता है, और इस प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। ठीक, it is so much important. लेकिन आप डेफिनेशन में याद करिए कि Test-cross किसे कहते हैं, when F one hybrid is crossed with recessive parents only then such types of the cross is known as the test cross. और वहीं अगर हम back-cross की बात करें तो when F one, हाँ, progeny that is the F one hybrid is crossed with either dominant और पेरेंट, that is इसको हम कह सकते हैं कि when F one hybrid is crossed with either parents that is the dominant as well as the, uh, recessive parent, then such types of the cross is known as the back cross. ठीक, तो हम ये कह सकते हैं कि जब हम क्या करेंगे, किसी भी डोमिनेंट कैरेक्टर, किसी भी डोमिनेंट, अ, पेरेंट्स का या किसी रेसेसिव पेरेंट का क्रॉस जब हा-, हम हाइब्रिड से कराते हैं या फोन जनरेशन से कराते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, back-cross. और जब कभी हम केवल और केवल होमोजाइगस रेसेसिव पेरेंट से हम एफ वन हाइब्रिड का क्रॉस कराते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। ठीक, तो यहाँ हम देखिए अगर केस के रूप में हम देखें तो तीन केसेस में हम क्या करते हैं, इसको, अ, आइडेंटिफाई करते हैं। पहले केस में हम ये देखते हैं कि हमको ये नहीं पता है कि जीनोटाइप होमोजाइगस टॉल है कि जीनोटाइप हेट्रोजाइगस टॉल है कि जीनोटाइप होमोजाइगस ड्वार्फ है। तो इन तीनों केस को कंफर्म करने के लिए हम लोग देखिए क्या करते हैं, एक होमो, एक होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट से, होमोजाइगस रेसेसिव प्लांट से हम क्या करते हैं, क्रॉस कराते हैं। पहले केस में ये देखिए कि अगर हम होमोजाइगस टाल का क्रॉस किसी रेसेसिव पेरेंट से करा देते हैं तो यहाँ हमको फर्स्ट जनरेशन में जो रेशियो मिलता है टाल एंड ड्वार्फ का वो फोर इंस टू जीरो मिलता है, अर्थात सभी पौधे क्या हैं, टाल हैं। जब सभी पौधे हमको टाल मिल जाते हैं तो हमको ये कंफर्म हो जाता है कि जो डोमिनेंट वाला जीनोटाइप कैरेक्टर है वो क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी, अर्थात होमोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर है।
दूसरी केस में हम ये जब देखते हैं कि किसी टाल प्लांट का जब हम एक रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस करा रहे हैं तो हम ये देखते हैं कि 50 परसेंट पौधे जो हैं वो टॉलनेस अर्थात बड़े हैं और 50 परसेंट छोटे हैं। अगर इनमें टाल टाल और डॉर्फ का रेशियो देखेंगे तो टू, दो पौधे टाल हैं, दो पौधे डॉर्फ हैं। और अगर हम फिनोटिपिक रेशियो को देखेंगे तो वन टू वन का रेशियो आएगा। इसलिए ये रिजल्ट कंफर्म हो जाता है कि ये हेट्रोजाइगस टाल अर्थात हाइब्रिड प्रजाति है ना, अर्थात यही है हेट्रोजाइगस टाल, जिसमें जिसको हम क्या कहते हैं, impure varieties of dominant plant कहते हैं, ठीक। तो ये और तीसरे कंडीशन हम ये देखते हैं कि ड्वार्फ प्लांट है, अगर ड्वार्फ प्लांट का हम ड्वार्फ प्लांट के साथ क्रॉस कराते हैं तो डेफिनेटली सी बात है कि जब किसी छोटे पौधे का किसी रेसेसिव प्लांट छोटे पौधे से क्रॉस कराएँगे तो उस जनरेशन के जितने भी पौधे होंगे सभी ड्वार्फ होंगे। तो यहाँ और टाल और ड्वार्फ की रेशियो अगर आएगी तो कोई भी पौधा टाल नहीं होगा, सभी ड्वार्फ होंगे। इसलिए रिजल्ट क्लियर हो जाता है कि ये कैसा है, ये होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट है, अर्थात होमोजाइगस ड्वार्फ जीनोटाइप कैरेक्टर को शो कर रहा है। तो यहाँ तीनों कैरेक्टर हमको बहुत आसानी से प्राप्त हो जाते हैं, लेकिन कब, जब हम किसी रेसेसिव होमोजाइगस पेरेंट से क्रॉस कराते हैं तो हमको इन तीनों जीनोटाइप के विषय में कंफर्मेशन हो जाता है कि ये <clears throat> होमोजाइगस टाल है कि हेट्रोजाइगस टाल है कि होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट है, ठीक। तो रेशियो कुछ इस प्रकार से आता है। तो रिजल्ट के रूप में अगर हम देखें, all offsprings shows dominant character, जब सभी ऑफस्प्रिंग्स डोमिनेंट कैरेक्टर को शो करेंगे, जब F one genera F one generation में आने वाले अर्थात फर्स्ट फिलियन जनरेशन में आने वाले सभी पौधे अगर डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं, लंबे प्लांट हैं, तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि जीनोटाइप कैसा है, होमोजाइगस डोमिनेंट है। क्या है, होमोजाइगस डोमिनेंट, अर्थात इसका जीनोटाइप जो होगा वो capital T and capital T होगा। दूसरी तरफ अगर हम देखें, half offsprings shows the dominant character and half offsprings shows the recessive characters, जब इसमें हाफ जो प्रोजेनी होंगे अगर ये डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं और रिमेनिंग हाफ ऑफस्प्रिंग्स जो होते हैं रेसेसिव कैरेक्टर को शो कर रहे हैं, तो रिजल्ट कंफर्म हो जाता है कि ये हेट्रोजाइगस डोमिनेंट है, that is the capital T and small T, ठीक। तो हमको किसी भी जीनोटाइप को फाइंड आउट करने के लिए जब हम रिसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराते हैं तो उसी को हम बच्चों Test-cross कहते हैं, ठीक ना। तो Test-cross का प्रयोग कब क्यों किया जाता है, to find out the genotype, जब अर्थात find out the genotype of the dominant phenotype. किसी डोमिनेंट फिनोटाइप, फिनोटाइप डोमिनेंट क्या है, क्या अगर लंबा पौधा है तो डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहा है, तो डोमिनेंट फिनोटाइप के जीनोटिपिक कैरेक्टर्स को शो करने के लिए जिस टेस्ट का प्रयोग हम करते हैं, जिस क्रॉस का प्रयोग करते हैं, उसको हम Test-cross कहते हैं। तो आप इसको रिमार्क कर लीजिए कि Test-cross का रेशियो कितना आता है, one is to one. Test cross में क्या होता है, F one hybrid is crossed with the recessive parents only. और Test-cross का प्रयोग हम कब करते हैं, to find out the genotype of the dominant phenotype.
अर्थात डोमिनेंट फिनोटाइप का जीनोटाइप जब हमको पता करना होता है कैपिटल टी टी और कैपिटल टी स्मॉल टी के बीच में, तो उसको हम क्या कहते हैं, Test-cross कहते हैं। ये बच्चों बहुत अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप इस तीन चीज़ को आप रिमार्क कर लीजिए, तीन चीज़ को पॉइंट आउट कर लीजिए। एक तो ये Test-cross क्या होता है, when F one hybrid is crossed with recessive parents only then such types of the cross is known as the Test-cross. पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट ये होता है कि the ratio of the Test-cross, अगर मोनो हाइब्रिड क्रॉस है तो वन इंस टू वन का रेशियो आएगा, डाई हाइब्रिड है तो one is to one is to one is to one का रेशियो आता है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि, अ, फिर, अ, हम Test-cross का प्रयोग कब करते हैं, to find out the genotype of the dominant phenotype, अर्थात डोमिनेंट फिनोटाइप के जीनोटाइप को कंफर्म करने के लिए, फाइंड आउट करने के लिए कि कैरेक्टर जो जीनोटाइप है वो होमोजाइगस डोमिनेंट है या हेटेरोजाइगस डोमिनेंट है, इसको फाइंड आउट करने के लिए हम Test-cross का प्रयोग करते हैं। ठीक, आइए Test-cross के विषय में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जानते हैं। In Test-cross the genotype and phenotype ratio remain same. Genotype में, अ, सॉरी, Test-cross में जीनोटाइप और फिनोटाइप रेशियो दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। जैसा कि आप यहाँ देखिए, तो यहाँ देखिए ये जीनोटाइप के रूप में देखिए capital T small T capital T small T, दो जीनोटाइप है, अ, जिस जो टॉलनेस कैरेक्टर को शो कर रहे हैं, और दूसरा देखिए small T small T. Genotype क्या है, दो जीनोटाइप कैपिटल वाले हैं, मतलब कैपिटल टी स्मॉल टी, और दो genotype small T small T. और फिनोटाइप में अगर हम देखेंगे तो ये दो पौधे क्या होते हैं, टॉलनेस को शो कर रहे हैं, और दो ये डॉर्फनेस को शो कर रहे हैं। तो कुल मिला के इनका जीनोटाइप और फिनोटाइप दोनों क्या होता है, रिमेन्स सेम होता है। ठीक, अगला इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, Test-cross help to find out the genotype that is the capital T T और capital T small T of dominant phenotype. जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे कि Test-cross किस लिए प्रयोग किया जाता है, ये फाइंड आउट करता है कि जो जीनोटाइप है जिसके लिए मेंडल बहुत परेशान थे, जिसके लिए मेंडल बहुत, अ, ये समझ नहीं पा रहे थे कि ये जो टॉल ने टॉल प्लांट है इसमें जो जीनोटाइप है वो जीनोटाइप क्या हो सकता है, वो कैपिटल टी टी हो सकता है कि कैपिटल टी स्मॉल टी, अर्थात ये होमोजाइगस टाल है कि हेटेरोजाइगस टाल है। इसी चीज़ को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम Test-cross का प्रयोग करते हैं, जिसमें हम रिसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराते हैं तो रेशियो के माध्यम से हम जान जाते हैं। अगर हम होमोजाइगस रिसेसिव, अ, पेरेंट्स का क्रॉस हम इस डोमिनेंट अ, कैरेक्टर से अर्थात डोमिनेंट जीनोटाइप से करा देते हैं तो इसमें एफ वन जनरेशन में सभी पौधे जो हैं लंबे आ जाते हैं, जिससे ये कंफर्म हो जाता है कि ये जो जीनोटाइप है ये क्या होता है, होमोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहा है। अगर हम रिसेसिव पेरेंट्स का क्रॉस हम इस एफ वन जनरेशन में प्राप्त प्रोजेनी से जब करा देते हैं तो ये कंफर्म हो, और इसमें रेशियो जो आता है वन इंस टू वन का रेशियो जब आ जाता है तो ये हम कंफर्म हो जाते हैं कि इसका जो जीनोटाइप है वो क्या है, हेटेरोजाइगस टॉल कैरेक्टर को शो कर रहा है या हेटेरोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहा है। <clears throat> अब आइए अगर हम डाई हाइब्रिड Test-cross की बात करें तो अभी तक मोनो हाइब्रिड में हम एक, अ, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को लेकर क्रॉस करा रहे थे, अब यहाँ हम दो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को लेकर क्रॉस कराएंगे।
तो यहाँ देखिए पहला कैरेक्टर जो है वो क्या है, अर्थात ये प्लांट का लेंथ है, लंबाई है, अर्थात स्टेम का लेंथ, और दूसरी तरफ क्या है, फ्लावर का कलर। तो यहाँ हम tall and purple flower dominant character में ले रहे हैं और white and sorry dwarf and white का फ्लावर्ड प्लांट जो है रिसेसिव कैरेक्टर में ले रहे हैं। जब इनके बीच में हम क्रॉस कराते हैं <clears throat> तो सबसे पहले हम होमोजाइगस डोमिनेंट के बीच में क्रॉस करा रहे हैं। किसके बीच में? जब होमोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर्स का क्रॉस किसी रिसेसिव पेरेंट से कराया जाता है तो सेम वही रिजल्ट आता है जो हम लोग मोनो हाइब्रिड में देखा। तो इसमें हमने देखा कि जितने भी प्लांट होते हैं बच्चों वो सभी क्या करते हैं, ये डोमिनेंट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं। अर्थात tall and purple flower plant जो है सोलह है, अगर ड्वार्फ और वाइट की बात हम करें तो ज़ीरो, अर्थात इनका जो रेशियो आता है dominant as well as the recessive का वो कितना आता है, सिक्सटीन रेशियो ज़ीरो। अर्थात इससे ये कंफर्म हो जाता है, जब सभी डोमिनेंट कैरेक्टर को शो करने वाले प्लांट आ जाते हैं तो ये कंफर्म हो जाता है कि इनका जीनोटाइप क्या होगा, होमोजाइगस डोमिनेंट होगा। क्या होगा? होमोजाइगस डोमिनेंट होगा। ठीक यही अगर हम केस, केस दो में देखें, केस सेकंड में बात करें तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं, यहाँ हम हेट्रोजाइगस कंडीशन वाले अर्थात हेट्रोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर वाले प्लांट का हम रिसेसिव कैरेक्टर से क्रॉस करा रहे हैं। तो यहाँ हम देखते हैं बच्चों कि जो चार प्लांट हैं, थोड़ा सा इसको हम बड़ा करके देखते हैं। यहाँ देखिए हम ये देखते हैं कि जो फोर प्लांट है वो टॉल एंड पर्पल कंडीशन को शो कर रहे हैं, रिमेनिंग जो फोर प्लांट है वो टॉल एंड वाइट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं, और फिर चार ऐसे प्लांट है जो ड्वार्फ एंड पर्पल कैरेक्टर को शो कर रहे हैं, और लास्ट के जो चार प्लांट हैं बच्चों वो ड्वार्फ एंड वाइट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं। इस प्रकार से अगर हम अलग अलग रेशियो में देखें तो four plant tall and purple colour purple character को शो कर रहे हैं, फोर प्लांट जो है टॉल एंड वाइट कैरेक्टर को शो कर रहे हैं, फोर प्लांट जो है ड्वार्फ एंड पर्पल कलर को शो कर रहे हैं, जबकि फोर प्लांट जो है dwarf and white flowered plant character को शो कर रहे हैं। इस प्रकार से अगर रेशियो हम देखें चारों का तो कितना आता है, one is to one is to one is to one का रेशियो आता है। तो जब इस प्रकार का रेशियो आ जाता है तो हम ये समझ जाते हैं कि ये di hybrid test cross ratio है, और जो कंडीशन क्या बताता है, हेट्रोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर को बताता है। <clears throat> तीसरे केस में अगर हम ये देखें तो यहाँ देखिए सब क्या है, होमोजाइगस रिसेसिव जीनोटाइप का क्रॉस हम किससे करा रहे हैं, मतलब होमोजाइगस रिसेसिव कैरेक्टर से। तो यहाँ हम देखेंगे कि जितने भी प्रोजेनी आते हैं सब में क्या होता है, रिसेसिव कैरेक्टर शो करता है। तो यहाँ टाल एंड पर्पल कैरेक्टर क्या है, इसका, इसका रेशियो ज़ीरो आता है, जबकि ड्वार्फ एंड वाइट जो एक रिसेसिव कैरेक्टर को शो कर रहे हैं वो सिक्सटीन है। तो जब सभी रिसेसिव कैरेक्टर शो करते हैं तो रिजल्ट हमको कंफर्म हो जाता है कि ये कैसा है, होमोजाइगस रिसेसिव कैरेक्टर को शो कर रहा है, अर्थात जीनोटाइप क्या होगा, रिसेसिव कैरेक्टर वाला, अर्थात स्मॉल टी टी और स्मॉल पी पी होगा, है ना, अर्थात ये dwarf and white flowered colour को शो करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से हम बच्चों जो जीनोटाइप है, जीनोटाइप को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, Test-cross का। तो मोनोहाइब्रिड Test-cross का रेशियो होता है one is to one, di hybrid test cross का ratio one is to one is to one is to one आता है। ठीक, it is so much important. आइए अब जानते हैं Back-cross क्या होता है।
When F1 hybrid is crossed with any one of its parents is called as the back cross. जैसा कि हम लोगों ने बात किया था कि Test-cross में क्या होता है, when F1 progeny is crossed with recessive parents only, तो उसको हम Test-cross कहते हैं। और back-cross को क्या कहते हैं, back-cross उसको कहते हैं जब एफ वन प्रोजेनी का क्रॉस हम इधर ऑफ पेरेंट्स, अर्थात उसमें चाहे होमोजाइगस डोमिनेंट पेरेंट्स से कराएँ या होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट्स से कराएँ, तो इस प्रकार के क्रॉस को हम back-cross कहते हैं। तो यहाँ देखिए दिया गया है when F one hybrid is crossed with any one of its parents, that is the homozygous dominant as well as the homozygous recessive, then such types of the cross is known as the back cross. इसको हम back-cross, आप इसको रिमार्क कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब एफ वन हाइब्रिड का क्रॉस केवल और केवल रिसेसिव पेरेंट से कराया जाता है तो Test-cross, और जब एफ वन हाइब्रिड का क्रॉस हम इधर, इधर पेरेंट्स, इधर parents that is the, uh, homozygous dominant as well as the homozygous recessive से कराते हैं, तो इस प्रकार के क्रॉस को हम back-cross कहते हैं। <clears throat> All test cross are back cross but all the back cross are not test cross. जितने भी Test-cross हैं वो back-cross हो सकते हैं, लेकिन सभी back-cross Test-cross नहीं हो सकते हैं। जैसा कि इस फिगर के माध्यम से आप देखिए, यहाँ ये दिखाया गया है। <clears throat> यहाँ देखिए, यहाँ जो है ये जब हम होमोजाइगस, ये देखिए एफ वन जनरेशन का क्रॉस, एफ वन फाइव जो एफ वन हाइब्रिड आया हो, जो एफ वन प्रोजेनी आया है, इसका क्रॉस जब हम रिसेसिव से कराते हैं तो इसको हम क्या कर रहे हैं, Test-cross कर रहे हैं। और back-cross में क्या होता है कि एफ वन जनरेशन में प्राप्त जो प्लांट है, जो एफ वन हाइब्रिड है, जो एफ वन प्रोजेनी है, उसका क्रॉस जब हम डोमिनेंट कैरेक्टर से कराते हैं या फिर रिसेसिव कैरेक्टर से, पेरेंट से कराते हैं, तो इन दोनों कैरेक्टर को हम back-cross कहते हैं, ठीक है ना। तो इधर, इधर आप parents that is the dominant as well as the recessive, दोनों का क्रॉस अगर हम एफ वन हाइब्रिड के, अ, प्रोजेनी से कराते हैं तो इस प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, back-cross कहते हैं। It is so much important, ठीक। Back-cross दो प्रकार के होते हैं। नंबर ए होता है आउट क्रॉस। क्या होता है, आउट क्रॉस। आउट क्रॉस किसे कहते हैं, when F one progeny is crossed with homozygous dominant parent then it is known as the back cross. जैसे अर्थात जब हम कैपिटल टी स्मॉल टी, इसको हम क्या कहते हैं, ये एफ वन प्रोजेनी है, इसका क्रॉस जब हम डोमिनेंट कैरेक्टर वाले पेरेंट से कराते हैं, अर्थात होमोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर से, तो इस प्रकार का जो क्रॉस होता है इसको हम आउट क्रॉस कहते हैं। फिर एक बार रिमार्क करिए, when F one progeny is crossed with dominant parent only then such types of the cross is known as the out cross. इसको हम क्या कहते हैं, आउट क्रॉस। और दूसरा क्या है, test cross. When F1 progeny is crossed with homozygous recessive parents only, then such types of the cross is known as the test cross. अर्थात जब हम एफ वन प्रोजेनी का क्रॉस हम केवल और केवल रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं तो इसको हम Test-cross कहते हैं। तो back-cross में हम दोनों को पढ़ते हैं, out cross as well as the test cross. Out cross में हम क्या करते हैं, एफ वन प्रोजेनी का क्रॉस हम किससे कराते हैं, डोमिनेंट पेरेंट से कराते हैं, जबकि Test-cross में हम एफ वन प्रोजेनी के क्रॉस केवल और केवल होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं, ठीक।
आइए अब हम बात कर लेते हैं Reciprocal क्रॉसेस किसे कहते हैं। Two crosses concerning the same characteristic but with reverse sexes are called as the reciprocal cross. इसमें दो क्रॉसेस हम कंडक्ट कराते हैं, दो क्रॉसेस हम कराते हैं जिनका सेम कैरेक्टरिस्टिक होता है, लेकिन दोनों का रिजल्ट क्या आता है, सेम आता है। अर्थात दो क्रॉसेस हम कराते हैं रिवर्स सेक्सेस के साथ, है ना। जब हम सेक्स को बदल के एक तरफ अगर हम किसी टॉल वेराइटीज़ ऑफ प्लांट का हम मेल लेते हैं और डॉर्फ वेराइटीज़ का हम फीमेल लेते हैं, दोनों के बीच में क्रॉस कराते हैं और फिर दूसरे स्टेप में हम क्या कराते हैं, सेक्सेस को बदल देते हैं, है ना। अर्थात टॉल वेराइटी का हम फीमेल ले लेंगे और डॉर्फ वेराइटी का मेल ले लेंगे, इसके बीच में जब हम क्रॉस कराते हैं तो इस प्रकार के क्रॉस जब हम कराते हैं तो उसके फिनोटाइप पर कोई असर नहीं पड़ता है, अर्थात जीनोटाइप और फिनोटाइप रिमेन सेम हो जाता है। अर्थात उसमें जो टॉलनेस का कैरेक्टर, उसमें डोमिनेंस का जो कैरेक्टर दिखेगा वो दोनों में सेम दिखेगा, सेक्स से किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं आएगा, सेक्स किसी प्रकार का कोई उसमें डिफरेंसेस क्रिएट नहीं करेगा। तो इस प्रकार के क्रॉस को हम Reciprocal cross कहते हैं। तो two crosses concerning the same characteristic but with reverse sexes is known as the reciprocal crosses. देखिए इस फिगर के माध्यम से हम समझते हैं। यहाँ देखिए, जब हम ये देखें कि एक ये मेल है, मेल क्या है, टॉल, अर्थात इसका जो फिनोटाइप है वो क्या है, वो टॉल है। तो टॉल मेल प्लांट का जब कर-, क्रॉस हम किससे कराते हैं, एक ड्वार्फ फीमेल प्लांट से कराते हैं, तो हम ये देखते हैं कि एफ वन जनरेशन में जितने भी प्लांट होते हैं वो सब क्या होते हैं, सभी टॉल वेराइटी को शो कर रहे हैं। दूसरी बार हम क्या करते हैं, अब थोड़ा सा हम ये करते हैं कि जो फीमेल है तो इस टॉल वाले, अर्थात फीमेल जो टॉल फीमेल है, अब हम क्या करते हैं, समझते ये इस प्रकार से हैं कि अगर हम पी प्लांट को लें तो पहले वाले स्टेप में हम ये देखते हैं कि जो मेल प्लांट है उस मेल प्लांट के उस, क्योंकि जो पी प्लांट होता है वो क्या होता है, हर्माफ्रोडाइट होता है, उसमें मेल और फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन होते हैं। तो पहला जो हम लंबा वाला पौधा ले रहे हैं उसको हम मेल के रूप में ले रहे हैं, तो फीमेल वाला जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसको हम क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं, तो केवल और केवल स्टामिन हो जाता है। तो इस प्रकार से हम ये समझ जाते हैं कि ये लंबा पौधा क्या है, मेल वेराइटी का है। और दूसरे में जो हम फीमेल प्लांट ले रहे हैं ड्वार्फ प्लांट के रूप में, तो उसका हम क्या करते हैं, उसका हम स्टामिन रिमूव कर, अर्थात ईमेस्कुलेशन कर देते हैं, स्टामिन रिमूव कर देते हैं और केवल और केवल उसमें क्या होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन रहता है। तो इस प्रकार से जब हम क्रॉस कराते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो टाल वाला कैरेक्टर है वो पूरा के पूरा एफ वन जनरेशन में लेकर उतर जाता है और सभी पौधे टॉल वेराइटी के देखने को मिलते हैं। अब दूसरी जनरेशन में हम क्या कर, दूसरे स्टेप में हम क्या करते हैं, सेक्स को रिवर्स कर दे रहे हैं हम। अब जो टाल वेराइटी का जो लंबा पौधा था उस लंबे वाले पौधे में हम क्या करते हैं, उसके मेल वाले पार्ट को अब निकाल देते हैं, उसके फीमेल पार्ट को रखते हैं। तो इस प्रकार से अब हम ये देख लेते हैं कि जो अब ये प्लांट है वो फीमेल प्लांट शो कर रहा है और इस फीमेल प्लांट का केवल क्या है, उसका हम ईमैस्कुलेशन कर देते हैं, अर्थात स्टामिन को रिमूव कर दिए हैं और केवल और केवल फीमेल पार्ट को छोड़ देते हैं। और दूसरी तरफ हम ये देखते हैं अब दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि मेल के रूप में, मेल का जो है उसका स्टामिन हम छोड़ देते हैं और फीमेल वाले पार्ट को हम रिमूव कर देते हैं। तो इस प्रकार से ड्वार्फ प्लांट कौन होता है, मेल होता है। लेकिन जब इसके बीच में हम क्रॉस कराते हैं तो हम ये देखते हैं कि इसके सेक्स से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो एफ वन जनरेशन में जितने भी प्लांट आते हैं सब वो क्या होते हैं, टाल करेक्टर को शो कर रहे हैं। तो इस प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, Reciprocal cross कहते हैं। तो सेम इसको थोड़ा डेफिनेशन के माध्यम से समझिए। A second cross of the same genotype in which the sexes of the parents generations are reversed is called as the reciprocal cross, which gives the same result. भले ही सेक्सेस रिवर्स कर दिए जाएं लेकिन उसके रिजल्ट में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं आता है। तो इस प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, Reciprocal cross कहते हैं। केवल और केवल हम क्या कर रहे हैं, सेक्स को रिवर्स कर रहे हैं, सेक्स को बदल रहे हैं। थोड़ा इस फिगर के माध्यम से और जानिए। ओरिजिनल क्रॉस में हम क्या, क्रॉस में हम क्या करा रहे हैं, मेल गैमीट को हम टॉल के रूप में ले रहे हैं, फीमेल गैमीट को हम डॉर्फ के रूप में रहे हैं। तो इसमें हम ऑफस्प्रिंग देखते हैं कि एफ वन जनरेशन में जितने भी, अ, ऑफस्प्रिंग्स हो रहे हैं वो सब टॉल हो रहे हैं। दूसरी बार हमने क्या किया कि ड्वार्फ मेल गैमीट को लिया और फिर फीमेल गैमीट के रूप में हमने टॉल को लिया और फिर हमने देखा कि एफ वन जनरेशन में सेम रिजल्ट आता है। तो इस प्रकार के क्रॉस को हम क्या कहते हैं, Reciprocal cross कहते हैं। आइए बात करते हैं कि Reciprocal cross के क्या कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। तो इसमें क्या होता है, sex of parents is reversed. इसमें पेरेंट के सेक्स को क्या कर दिया जाता है, रिवर्स किया जाता है। और दूसरी बात क्या होती है, characters controlled by the karyogenes are not affected. ऐसे कैरेक्टर्स बच्चों जो न्यूक्लियस के अंदर पाए जाने वाले जीन हैं उनके द्वारा किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं होता है, अर्थात character which is controlled by the karyogenes are not affected. ऐसे कैरेक्टर जो न्यूक्लियस में पाए जाने वाले जीन के माध्यम से रेगुलेट हो रहे हैं, कंट्रोल्ड हो रहे हैं, उन पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अर्थात वह अफेक्टेड नहीं होते हैं। एक बार आप समझ लीजिए कि ये जैसे न्यूक्लियस होता है, सॉरी ये सेल है, सेल के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर क्या पाए जाते हैं, ये डीएनए पाए जाते हैं। तो न्यूक्लियस के अंदर पाए जाने वाले डीएनए को हम क्या कहते हैं, कैरियोजीन्स कहते हैं। तो ऐसे कैरेक्टर जो न्यूक्लियस के अंदर पाए जाने वाले जीन्स से कंट्रोल होते हैं वो Reciprocal cross से उस पर किसी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता है, अर्थात उसके कैरेक्टर में किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। In case of cytoplasmic inheritance result are affected. और कुछ ऐसे भी जीन्स होते हैं बच्चों जो साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। तो साइटोप्लाज्म में पाए जाने वाले ऐसे जीन जो किसी कैरेक्टर को रेगुलेट कर रहे होते हैं, किसी कैरेक्टर को कंट्रोल कर रहे होते हैं, वो अफेक्टेड होते हैं, है ना। अर्थात साइटोप्लाज्मिक inheritance का जो रिजल्ट होगा वो अफेक्टेड होगा, जबकि कैरियोजीन से कंट्रोल होने वाले जो कैरेक्टर्स हैं वो किसी प्रकार से अफेक्टेड नहीं होते हैं। किस क्रॉस में, Reciprocal cross में। Reciprocal cross का एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट क्या है, help to evaluate the maternal inheritance. अर्थात इसका प्रयोग कब किया जाता है, मैटरनल inheritance को इवैल्यूएट करने के लिए हम लोग Reciprocal cross का सहारा लेते हैं। It is so much important, ठीक।
आइए अब जान लेते हैं Double-cross क्या होता है। It involve gene from, from four pure line varieties such as the A, B, C and D. इसमें क्या होता है, फोर प्योर लाइन वेराइटीज़ अर्थात प्योर, प्योर कैरेक्टर वाले वेराइटीज़ के बीच में हम क्रॉस कराते हैं। इसमें देखते हैं क्या है, the parent A and B are cross to get an F one hybrid. इसमें क्या होता है, पेरेंट ए और बी आपस में क्रॉस करके क्या करते हैं, एक एफ वन हाइब्रिड पैदा करते हैं ना, अर्थात फर्स्ट फिलियल जनरेशन का पहला इनका क्या है, ये ऑफस्प्रिंग्स है। Similarly C parent C and D are also cross in order to get the another F one hybrid, अर्थात सी एंड डी भी क्या करते हैं, एक दूसरा एफ वन हाइब्रिड, अ, प्रोड्यूस करते हैं। फिर क्या होता है, now these two F one hybrid, uh, hybrid are cross together, it is called as the di-, di hybrid cross. <clears throat> ठीक, it is called as the double cross. अब इसमें क्या हुआ कि पेरेंट ए और बी दोनों आपस में क्रॉस किए और ये फर्स्ट फिलियल जनरेशन में एफ वन हाइब्रिड पैदा किए, दूसरा सी एंड डी भी क्रॉस किया और इस प्रकार से इन्होंने फर्स्ट फिलियल जनरेशन में, अ, ये भी एक एफ वन हाइब्रिड, और इन दोनों एफ वन हाइब्रिड के बीच में जब क्रॉस हो जाता है और ये तीसरा क्या होता है, अर्थात, अ, एक एफ टू जनरेशन प्रोड्यूस होता है, तो इस प्रकार के क्रॉस को हम Double-cross कहते हैं। आज की ह्यूमन सोसाइटीज़ में हम लोगों के जो कल्चरल, अ, मैरिज हो रहे हैं वो इसी डब-, इस, इसी, इसी क्रॉस के द्वारा, अर्थात ये Double-cross है कि एक तरफ जो लड़का होता है अपने माता-पिता से पैदा होने वाला लड़का और दूसरी लड़की के तरफ से वो अपने माता-पिता से पैदा होने वाली लड़की, तो एक ये, ये हुआ, अर्थात एक पेरेंट ए और बी से प्रोडक्ट जो आता है वो लड़का हुआ, दूसरी तरफ पेरेंट सी एंड डी से प्राप्त होने वाला लड़की, इन दोनों के बीच में जब मैरिज करा दिया जाता है तो उनसे प्राप्त जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो Double-cross के रूप में जाने जाते हैं। ठीक, तो आजकल के कस्टमाइज जो ह्यूमन मैरिज हैं तो ये सब कैसे हैं, जो ह्यूमन सोसाइटीज़ के, अ, मैरिज हैं वो इसी क्रॉस के अंतर्गत आते हैं। ठीक बच्चों, तो it is all about the test cross, back cross, reciprocal cross as well as the double cross. उम्मीद है बच्चों आज का वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर बच्चों हमारे, अ, लेक्चर्स, हमारे वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल हो तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने यार दोस्तों में, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। तो अगर बच्चे हमारे नए व्यूवर्स हों तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारे नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचते रहें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेगमेंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।